Hello everyone, this is Doctor Monisha, welcome back to my self learning. आज एक बहुत इंपॉर्टेंट वैकेंसी के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। इसके पहले कि हम वीडियो को स्टार्ट करें, मैं आपको बता दूँ कि हम अपने चैनल पर प्रैक्टिस करते हैं यूपीएससी जैसे एग्जाम्स की, टेट जैसे एग्जाम की, सी टेट और UGC NET जैसे एग्जाम्स की। अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को विजिट नहीं किया है तो जरूर देखिएगा, क्योंकि अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर ढेरों तरह के वीडियोस मिलेंगे और ढेरों मटेरियल मिल जाएगा जो कि आपके सिलेबस को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। प्लेलिस्ट एक बार जरूर चेक कीजिए। चलिए अब बात कर लेते हैं वैकेंसी के बारे में जो कि निकली है DSSB की साइट से, यानी कि दिल्ली गवर्नमेंट की साइट से। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की वैकेंसी है और बहुत अच्छी सैलरी है, 47,000 से लेकर 1 लाख तक की आपकी जो सैलरी है वो है। एक बहुत अच्छा मोटिवेशन का काम करता है आपके लिए। अब यहाँ पर जो क्लोजिंग डेट है उसको जरूर याद रख लीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा समय नहीं है। I hope आपने अभी तक इस वैकेंसी के बारे में देख लिया होगा। फिर भी जो भी स्टूडेंट्स हैं अभी तक छोड़ दिए हैं, इसको नहीं देखें, उनको मैं बता दूं 7 फरवरी 2024 तक का ही समय है। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की वैकेंसी है, काफ़ी अच्छी पोस्ट मानी जाती है ये। और चूंकि दिल्ली गवर्नमेंट की साइड से है तो दिल्ली में एजुकेशन के लिए बहुत सारा काम किया जा रहा है, आप बहुत अच्छी जगह पर पहुंचेंगे अगर आप इस वैकेंसी को क्लियर कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखें तो अलग-अलग कैटेगरी वाइज दी हुई हैं, जैसे कि U R, O B C, S C, S T, E W S और पी डब्ल्यू पी डी, है ना। तो इसमें अलग-अलग कैटेगरी वाइज पोस्ट दी हुई है, वैकेंसी दी हुई है, कहाँ कहाँ कितनी है। अब जैसे सपोज करते हैं फर्स्ट है पीजीटी हिंदी मेल, मतलब पोस्ट ग्रेजुएट टीचर हिंदी माध्यम में, आ, हिंदी सब्जेक्ट के लिए और मेल के लिए है, मतलब पुरुष वर्ग के लिए है ये। डिपार्टमेंट का नाम है डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन। 8 टोटल जो पे लेवल होगा वो क्या होगा, 8 होगा, मतलब बहुत अच्छा पे होगा। और जो वैकेंसी की संख्या है वो एसटी कैटेगरी में 1 है। इसी तरीके से मेल फीमेल के लिए यहाँ पर 3 है अनरिजर्व कैटेगरी में, एक एससी कैटेगरी में है, 4 आपको टोटल यहाँ पे वैकेंसी मिलती है। पीजीटी हिंदी की बात कर ली जाए तो यहाँ पर न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल काउंसिल की साइट से है, तो यहाँ पर देखिए 3 आपको अनरिजर्व कैटेगरी में टोटल 7 वैकेंसीज है, ठीक है। इसी तरह से मैथ्स के लिए, फिर फिजिक्स के लिए, केमिस्ट्री के लिए, इसको आप बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए। इसका जो पीडीएफ है वो मैं शेयर कर दूंगी, कर दूंगी टेलीग्राम चैनल पर। आप टेलीग्राम से तो ज्वाइन हो ही चुके होंगे, नहीं हुए तो हो जाइएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। और इससे संबंधित आप ये इसको पूरा पढ़ लीजिए। टोटल वैकेंसी की संख्या अनरिजर्व कैटेगरी में 126 है, S C, S T, O B C category wise अलग अलग वैकेंसी संख्या दी हुई है और टोटल मिलाकर दो सौ संतानवे वैकेंसीज हैं। तो इसको जरूर आपको ध्यान में रखना चाहिए कि 7 फरवरी तक आपको ये ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक ये फॉर्म को जो है वो फिल कर लेना है। थोड़ा और हम इसके बारे में डिटेल जान लेते हैं। इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको कहाँ मिलेगी, दिल्ली गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट में मिलेगी। यहाँ जाकर ही आपको फॉर्म को फिल करना है। इंपॉर्टेंट नोट आपको याद रखना है इस तरह से कि आपको।
ऑनलाइन माध्यम से ही इस फॉर्म को फिल करना है, ठीक है। अब देख लेते हैं हम इसमें जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो क्या है। तो देखिए, मास्टर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, मास्टर डिग्री होनी चाहिए मतलब आपने जिस भी सब्जेक्ट में आपको फॉर्म को डालना है उसमें आपका मास्टर होना चाहिए, पीजी डिग्री होनी चाहिए और डिग्री ऑफ एजुकेशन होनी चाहिए, जैसे बीएड या फिर डीएड, डीएल, डीएलएड, इस तरीके की जो डिग्री होती है वो होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर एक और चीज़ बताई गई है, qualification mentioned at serial number two, अगर आपके पास बीएड की डिग्री नहीं है, ठीक है, तो relaxable case in the candidate, मतलब किस तरह से आपको इस चीज में रिलैक्सेशन मिलेगा। सपोज आप बीएड नहीं कर रखा है तब भी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। किस कंडीशन में, अगर आपके पास पीएचडी डिग्री है, आपके पास सब्जेक्ट का कंसर्न डिप्लोमा है किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, इसके अलावा आपने जो भी आपने पढ़ाई करी है थ्रू आउट आपकी पढ़ाई जो है वो फर्स्ट डिवीजन में हुई है, है ना, और सेकेंडरी हाई सेकेंडरी में भी आपको फर्स्ट डिवीजन में ही आपकी पढ़ाई हुई है। और यहाँ पर अगर आप इस पोस्ट को क्वालिफाई कर लेते हैं तो फिर आपको तीन साल का टाइम दिया जाएगा आ, किस चीज़ के लिए, आपके बीएड की डिग्री को कंप्लीट करने के लिए। सपोज आपने इसको क्वालिफाई कर लिया, आप बीएड नहीं है, है ना, उसके बाद आपने इस एग्जाम को फॉर्म को फिल किया और आपने क्वालिफाई कर लिया, तो आपको तीन साल का ऐसा समय दिया जाएगा कि आप अपना बीएड कंप्लीट कर लें। ऐसा सिर्फ दिल्ली गवर्नमेंट ही रिलैक्सेशन देती है, बाकी और कहीं पर इस तरीके का नहीं मिलता। हो सकता है मेरी जानकारी में ना हो, पर जहाँ तक मुझे पता है नहीं होता है, ठीक है। तो इस तरह से आप इस वैकेंसी को फिल कर सकते हैं। और सैलरी देखिए जो है वो एट पे लगा लगा दिया जाएगा, तो forty seven thousand six hundred से लेकर one lakh fifty one thousand one hundred आठवां जो पे है वो लगाया जाएगा। बहुत अच्छी सैलरी होगी। कब तक फिल कर सकते हैं? अगर आपकी एज छत्तीस साल से कम है तब भी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। और जो बातें हैं उनको आप इसको बहुत ध्यान से इस जो पूरे दिया हुआ है इसमें आप पढ़ सकते हैं इस नोटिफिकेशन में, ठीक है। इसी तरीके से दूसरा जो है एसेंशियल क्वालिफिकेशन दी हुई है किसी चीज़ के लिए, directorate of education Hindi female के लिए, है ना। यहाँ पर भी यही दिया हुआ है कि आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए और बीएड के लिए आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा जिस तरीके से पहले में था, है ना। सैलरी वही है, एज लिमिट छत्तीस साल से कम। अगर गवर्नमेंट सर्वेंट है किसी तरह से तो यहाँ पर कुछ रिलैक्सेशन मिलेगा, तो आपको डिटेल में पढ़ना होगा। तो स्टूडेंट्स अगर आप इस वैकेंसी को फिल करना चाहते हैं तो इस नोटिफिकेशन को आपको बहुत ध्यान से पढ़ना चाहिए और फॉर्म को फिल कर देना चाहिए, क्योंकि बहुत कम ही ऐसे मौके आते हैं जहाँ पर आपको इस तरीके की वैकेंसीज मिलती हैं, ठीक है। इसलिए आप इसकी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आपको हमारे इस एप्लीकेशन पर अगर आपने फॉर्म फिल कर दिया है ना और उसके बाद आपको प्रिपरेशन करनी है, तो प्रिपरेशन करने के लिए क्या चाहिए होते हैं, हमें नोट्स चाहिए होते हैं, ठीक है। और नोट्स में मेनली जो जिस तरह से भी पूछा जाता है वो कैसे पूछा जाता है, कॉम्पिटिटिव टाइप का क्वेश्चन होते हैं, मतलब मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन होते हैं। अब आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, जो भी आपका सब्जेक्ट हो, आप यहाँ पर इतने सारे टेस्ट सीरीज दी हुई हैं जिसे आप देख सकते हैं, जिसमें आपको बहुत सारे मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी, क्विज मिल जाएंगे। तो एक बार जरूर इस एप्लीकेशन को देखिएगा, नोट्स भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। नो और किस तरह से आप इस एप्लीकेशन को Download कर सकते हैं तो हमारे किसी भी वीडियो में देखेंगे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram की लिंक मिलेगी और साथ ही साथ में हमारे एप्लीकेशन की लिंक मिलेगी, तो एक बार ज़रूर आपको चेक कर लेना चाहिए। इसके बाद मैं बात कर लूँ तो हमारी जो ये हमारा जो Self Learning चैनल है इसमें मैं प्रिपरेशन कराती हूँ। अगर हमारे कुछ स्टूडेंट्स ऐसा कहेंगे कि मुझे DSSB की भी प्रिपरेशन करनी है तो उसकी स्पेसिफिक वीडियोस भी मैं बनाऊंगी, ठीक है। तो एक बार ज़रूर हमारे चैनल को विजिट करें। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, काम का लगा हो तो जाते जाते लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Monisha signing off, bye bye.